होली की आप सभी दर्सकों को धेर सारी सुपकावनाएं होली के समय में होली के दिन में बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं वैसे तो हम आज जिस प्रियोग की बात कर रहे हैं जो आपको बताने वाले हैं वो आपको आराम से किसी भी रोड साइड या फिर किसी नदी के किनारे आपको ये पौधा मिल जाएगा या कोई साइड में जैसे जंगल वाला एरिया होता है उस टाइब के जगह में मिल जाएगा ज्यादा बड़ा इसका प्रियोग नहीं होता लेकिन इसके प्रियोग बहुत है तंत्र क्रियाओं में इसका प्रियोग होता है और इसका प्रियोग कभी खाली नहीं जाता इसको कहते हैं गुंजा गुंजा हलांकि बहुत सारे रंगों में आता है लेकिन इसका प्रियोग पाने तो गुंजा के टोटके बहुत असर दिलाते हैं और लक्षमी प्राप्ती के लिए सबसे ज्यादा कारगर भी है गुंजा एक ऐसा बीज है जो बहुत ही दुरलबता से मिल पाता है क्योंकि अगर सयोग से आपको मिल जाता है तो आप उसका उपयोग नहीं जानते हैं त वैसे मार्केट में खरीद के मिलते हैं भी गुंजा अब देखिए इसका उपयोग आपके जीवन के हर परिसानियों से आपको बाहर निकालेगा तो गुंजा जो की एक फली का बीज है और इसको धुंची रत्ती पहले की जमाने में सोना तॉलने के काम में आता था इसलिए इसका नाम रत्ती भी है इसका जो बेल होता है न वो मटर की तरह होता है लेकिन मजबूत और कड़क तने वाली जार नूमा पेड है वैसे आप सुनार के दुकान में भी आप पहले देखते होंगे लेकिन इसका वेट जो होता है करीब 120 मिली ग्राम होता है तो चलिए आज ह मतरकून है उत्रा ही जदा इसका उपयोग आयूर्वेद में भी होता है और आयूर्वेद में सफेद गुंजा का अधिक परियोग होता है ऑस्थि के साथ इसके मूल का जो मुलेठी के समानी स्वाध और गुन वाली होती है इसके लोग बस यह समझ लें कि रक्त गुंजा यानि कि जो लाल गुंजा है वो बिसेला होता है खाने से उल्टी दस्ट पेट में मरोर कभी-कभी मिर्तियू तक हो जाती है तो वैसे तो आदिवासी छेत्रों में पसू पक्छी को मारने के लिए जंगल बिस निर्मान में इसका परियोग पहले होता था जंगलों में लेकिन आएए आज हम जानते हैं गुझा के कुछ खास परियोग तो गुझा फली के बीच जो हैं वो तीन तरह के होते हैं लाल, सफेद, काली लेकिन कहीं कहीं हरी भी देखी जाती है तो काले रंग का जो गुंजा है वो जो की देखिए लाल और काला आपने देखा होगा लाल गुंजा के मुँपे हलका सा काला रंग होता है तो इसका प्रियोग जादा होता है तंत क्रियाओं में और अगर लाल गुंजा की माला सिद्ध करके गले में पहन ले तो जो बैक्ती पहनता है उसका हर कोई गुलाम हो जाता है जो सफेद गुंजा है उसके भी एक सीर पर थोरा सा काला कलर होता है और इसका तंत्र क्रियाओं में भी उपयोग होता है और आयुर्वेद उपचार में भी होता है हलाकि ये थोड़ा दुरलब है पर जो काली गुंजा है वो बहुत दुरलब होता है लगबग नहीं केबरावन मिलता है ये तंत्र क्रियाओं में सबसे ज़्यादा परियोग महत्पुन इसका माना जाता है तो इसके अलावे भी जैसे पीली गुंजा भी होती है लेकिन लाल और सफेद वाली गुंजा थोड़ी ज़्यादा मिलती है तो चली जानते हैं गुंजा का परियोग सबसे पहले संतान प्राप्ती के लिए गुंजा का परियोग आप क्या करें अगर आपको संतान की चाहत है तो आप सुभ मुहुर्थ में किसी भी सुभ मुहुर्थ में सफेद गुंजा के पेड़ की जड़ ले आईए थोड़ा सा आप गुरू पुस्से रभी पुस्से नच्छतर या कोई भी सुख मूर्थ में आप ले आए और नहीं तो ब्रहमूर्थ में ले आए भी जीत मूर्थ में ले आए अब गाय के दूद से धोकर इस जड़ को सफेद चंदन धूप दीप से पूजा करके सफेद धा he ett at Ayung doing all junk g gym दंग a1 108 चंग ते आप धारन करना ब lag चेंद आखने को संतान सुख छे मैने के अंदर होगा तो देखे आप अगर चाहते हैं कि किसी बैक्ति के बैर को हटाना याद रखेज जो बैक्ति आपका बुरा चाहता आपको परिसान कर रहा है आप चाहते हैं उसके मन में आपके परती जो मैल है जो दुर्भाव ना है वो हट जाए तब मन में उस बैक्ती का ध्यान करते हुए एक मिट्टी का दी पक ले ले अब पांच दाने गुंजा ले ले लाली गुंजा ले ले सहद में डुबो कर इस ग अच्छा वक्त होता है वैसे ग्रहन के समय होली दीवाली और पुर्णिमा आम वस्या यानि जो बड़ी रात होती है ना आप उस रात को करें दीपावली तो साल में एक बार आईगी लेकिन पुर्णिमा वस्या तो हर महने आती है तो आप ग्रहन के समय भी कर सकते हैं इस प्र देना है अब जो गुंजा का दाना है अगर आप अभी मंत्रित करके किसी भी बैक्ती के पहने वे कपड़े या रुमाल में बांदें तो वह हमेंसे लिए आपका हो जाएगा अब बैक्ती कोई है आपका पती है पत्नी है आपके घर में लोग हैं जो आपको प्रेम नहीं कर में रहेगा ट्राय तो कर सकते हैं घर की खुसिया आपको मिल जाएगी अब देखिए हर कोई चाहता है कि जीवन में खूब सम्मान मिलें तो ऐसे में आप क्या करेंगे बुंजा की जड़ किसी भी कलर की गुंजा की जड़ आप ले आईए थोड़ा सा और चंदन की तरह उ लोग आपका कहना मानेंगे आपको सुनना चाहेंगे वैसे तो अगर आप बैफसाई हैं तो एक छोटा सा काम कीजिए आपका बैफसाई खूब चलेगा आप एक लाल रंग का कोड़े कपड़े ले यानि इसमें प्रिंट वेगर ना हो बस लाल कपड़ा हो अब इस हैं वहीं करेंगे किसी भी ऐसे अस्थान पर जाईए जहां लोग आपको देखे नहीं टोके नहीं सुनसान अस्थान पर अब जाकर अपने उपर से उल्टे हाथ में लेकर 11 बार उल्टा उतार लें और कम से कभ 11 इंच यानि कि एक बित्ते से जादा एक लगबाग एक फु जो लाल गुंजा है ना अगर आप चाहते हैं आपकी बुद्धी बढ़े स्मरन सक्ति बढ़े आप बिद्यारती हैं आप चाहते हैं आप में निकार आए तो ग्यान बुद्धी बढ़ाने के लिए स्मरन सक्ति को बढ़ाने के लिए गुंजा जो होती है गुंजा को सास्त्र कहता है पर अगर जो विद्यार थी आपके घर में उनको पढ़ाय लिखाई में मन नहीं लगता है तब माता पिता एक प्रियोग करें 11 यह 21 दाने गुंजा ले लें और इसके बाद जो बच्चें जो पढ़ाई करतें उसके उत्तर पूरब उसके बेड रूम में जहा कबच के तरह बहुत साई चीजें काम करती है समरिद्धी बढ़ाती है नजर दोस्से मुक्ति दिलाती है और सुखद नाम पत्ते जीवन के लिए अगर गुंजा की माला या एक दो दाना गुंजा भी आप उसको धारन करती है आप चाहें तो कंगन में पिरो कर पहन सकते है या आप चाहें तो किसी धागे में पिरो कर अब कैसे पिरोएंगे थोरा दिर उसको पानी में भीगो दे वो फुल जाएगा उसको पिरो लें फिर वो सूख जाएगा तो आप धारन कर लें प्रेम बढ़ता है तो गुंजा का प्रियोग बहुत सारे हैं वैसे तो गुंजा कि कहां पिद्धन है अगर सत्रु जादा परिसान करें तब या फिर जीवन में जब जादा परिसानी हो तब एक छोटा सा प्रियोग कीजिए राहू के कारण ब्यपसाय नौकरी में बाधा आती है मुस्किले जादा परिसान करती है तो लाल गुंजा के दो दाने और हरी लाल वस्तर में बांध कर अपने कमरे में रखें तो हम आपसे भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब करें वीडियो के सेयर करें जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा हर हर महादेव कमेंट में लिख धन्यवाद सिरी लेंगे